दोस्तो वेलकूम टो मैं यूटूब चैनल, मेरे यूटूब चैनल में सभीको स्वागत है, दोस्तो इस वीडियो में मैं आपके साथ सेर करूँगा कुछ गूड नियूस, ये गूड नियूस है रिगर्डिक साउथ कुडिया, साउथ कुडिया के साथ इंडिया का एक एर ब मुझ में नहीं आएगा जो मैं अब लोगों को समझाना चाहता हूँ दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो नए भीवर से मेरे चनल में मेरे चनल को जुरू सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन उसको दबा दीजे तो दोस्तों चलिए शुरू क सेक्टर का दोनों कंट्री का एक एगर्मेंट होता है इसमें क्या होता है कि साउथ कुरिया गौब्मेंट के साथ इंडिया गौब्मेंट का जो एर बावूल एगर्मेंट हुआ है मतलब है इंडिया से साउथ कुरिया में फ्लाइट जा सकते है उसमें इंडियान प्रसंज और इंडियन प्रसेंजर भी रह साकते हैं बतलब दोनों देशों के बीच में फ्लाइट चालू होगा इसको कहते हैं एयर बबल इस एयर बबल में जो जो कहा गया है कि जो ट्राविलिंग रेस्टिक्शन है वो बहुत ही रिलक्स कर दिये जाएगा ताकि जो इंडियन से और बाकी नेशनल्स है वो बहुत ही अरम से कॉंपोर्डेबली साउथ कुडिया में एंटर कर सके और ट्राविल भी कर सके दोस्तों इस एग्रिमेंट में और एक चीछ लिका है वो साइद आप स्कीन में देख रहे हो जो नंबर नंबर फ्लाइट है वो काफी जादा होगी मतल चल सकता है इस एर बावल के एग्रिमेंट में और दोस्तों इसमें जो है वीजा कैटेगोरी का भाई रिलक्सिंग होगा आप इस एग्रिमेंट में देख रहे हो लिखा है कि वीजा कैटेगोरी जो है उसको भी रिलक्स कर दिये जाएगा ताकि जो इंडियान ट्रावेलर् लेकिन दोस्तों इसमें clear करके अभी बताए नहीं कि टूरिस्ट को open कर देगा या business को open करेगा लेकिन दोस्तों जब air bubble agreement हो चुका है तो जो इंडियान्स है वो तो Korea जाना चाहेगा अगर उनके पास वीजा नहीं है तो वो कैसे इंडिया जाएगा मतलब वीजा देना भी Korean government स् air bubble agreement का फाइदा तभी होगा जब इंडिया से passengers जो commercial passengers है वो कोडिया जा पाएगा और कोडिया का जो passengers है वो इंडिया आ पाएगा ये passenger तभी जा पाएगा जब Korean government वीजा देना चालू करेगा उन्होंने ये इस agreement में बोला गया कि जो वीजा का जो restriction है वो visa categories का जो restriction है वो भी क आपी हद तक relax हो जाएगा मतब हम लोग इसको मान लेते हैं कि साइद बहुत जल्ड कोडिया का tourist visa open होने वाला है अगर new year के अंदर open नहीं हुआ तो आगले जनवरी एंड ये फेबरेरी तक हम लोग सोच तकते कि कोडिया का tourist visa है और business visa है वो open होने वाला है अब लोग को बत सकते क्योंकि air bubble के agreement हो चुका है flight दो तीन दिन के अंदर जो flight list है वो भी सारा आ जाएंगे तो आप लोग कोडिया भी जा सकते हो दोस्तों और एक चीज आप लोग में बताऊंगा अगर आप लोग कोडिया जाना चाते हो तो यही आप लोग के बस मौका है यह time है एक right time है एक good time है कि आप लोग अपना documents बागर प्रिपेर करो कि जो South Korea visa है वो बहुत जल्दी खुनने वाला है यह जो air bubble agreement है इस agreement को अगर आप सही से परोगे धन से परोगे तो आप लोग को भी पता चल जाएगा कि agreement में क्या क्या लिका है उन्होंने जो flights है बो भी relax करेगा जो travel restriction है बो भी relax करेगा और जो visa category है बो भी relax करेगा यह सबसब Korean government ने कह दिया है तो दोस्तों इस वीडियो अगर आप लोग अच्छा लगा तो एक like जोरू कीजेगा अगर अच्छा नहीं लगा तो dislike कीजेगा और दोने case में मेरे चैनल के जोरू subscribe कर लिजे आज के लिए इतना ही बायओ बायओ अच्छा उब सुआ ण Ooh